Hello beautiful soul, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपना अपना ध्यान रख रहे हैं, अपनी अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। एंड आज के वीडियो का टॉपिक आप सभी का फेवरेट टॉपिक है, यानी goddess Hecate. जी हाँ, न्यू मून आ चुका है और हम सभी पूरा एक महीना वेट करते हैं कि कब न्यू मून आएगा और कब हम लोग अपनी विश के लिए goddess Hecate की प्रेयर करेंगे। तो वो टाइम आ चुका है और मैं दो तीन दिन पहले ही इसीलिए वीडियो अपलोड कर रही हूँ ताकि आप सभी को ये वीडियो मिले और आप सभी न्यू मून वाले दिन इस पूरे Process को फॉलो करें और अपने विश को फुलफ़िल करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर आप टॉपिक में इंटरेस्टेड है तो डेफिनेटली इन तक बने रहिएगा और सभी लोग इंटरेस्टेड होते हैं goddess Hecate वाले टॉपिक में। एंड बिना स्किप किए देखिएगा क्योंकि आप लोग सेम क्वेश्चन पूछते हैं जो कि मैं वीडियो में बता चुकी होती हूँ, तो मुझे बुरा लगता है क्योंकि एक ही सवाल का जवाब बार बार वीडियो में देख चुकी होती हूँ, फिर कमेंट्स में देना, फिर इंस्टा पे देना, तो आप सोचो आप लोग कितना इरिटेट हो जाओगे ऐसे कोई आपके साथ करे तो। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए। जब आपको आपके सवालों के जवाब ना मिले, आपको लगे कि इसमें बताया ही नहीं गया है, तो उस सिचुएशन में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर मेरी इंस्टाग्राम आईडी आप लोग जानते ही हैं, नहीं जानते हैं तो Sky wing triple two है, वहाँ भी आप पूछ सकते हैं, आपको आंसर ज़रूर मिलेगा। लेकिन सेम क्वेश्चन रिपीट मत कीजिएगा। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि इस बार किस तरह से आप लोगों को goddess Hecate से अपनी प्रेयर करनी है, अपनी विश बोलनी है, स्विच वर्ड चैंट करना है, कैसे कैसे करना है, क्या क्या ऑफरिंग में देनी है। मैं बहुत सारी वीडियो इसके ऊपर बनाई हूँ, बट फिर भी बहुत सारे लोगों के बहुत तरह के सवाल आते हैं और मैंने सारे सवालों के जवाब दे दिए हैं वीडियो के माध्यम से, फिर भी आप लोग सवाल करते हो तो एक बार वो सारी वीडियो चेक कर लेना। इस बार आपको क्या करना है, आपको लाना है कैंडल। तो बहुत बड़ी कैंडल मत लेना क्योंकि वो कैंडल आपको पूरा जलाना है, ठीक है। तो मीडियम साइज़ का कैंडल लेना है आपको और आपको ले लेना है goddess Hecate वाली चाबी। अगर आप नए हैं, आपको पता नहीं है, क्लियर कर देती हूँ कि आपको एक नई चाबी लेनी होती है। अगर आपके घर में पहले से ही चमचमाती नई चाबी है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं जो कि पहले यूज़ नहीं किया है आपने। ऐसा नहीं है कि आपने उस चाबी से ताले खोले हो, बंद किए हो और उसी चाबी से आप प्रेयर कर सकते हो और goddess Hecate के नाम से निकाल सकते हो। नो, आप ऐसी चाबी लेंगे जो चाबी आपने कभी यूज़ ना किया हो।
चलिए ये तो हो गया क्लियर। क्या आप मतलब सिंपल जो चाबियाँ होती हैं उससे अलग भी चाबी ले सकते हैं? हाँ बिल्कुल ले सकते हैं, आ, क्योंकि ऑनलाइन बहुत ही सुंदर सुंदर चाबियाँ आ रही हैं, तो आप वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हैं, तो आप उस तरह की भी चाबी ले सकते हैं। क्या आप लोहे के अलावा किसी दूसरे धातु की चाबी ले सकते हैं? बिल्कुल नहीं लेना है, आपको चाबी लोहे की ही लेनी है। अच्छी से लीजिएगा कि उसमें जंग ना लगे। सबसे ज़रूरी सवाल, क्या हम इनकी प्रेयर दिन में कर सकते हैं? नहीं, आप इनकी प्रेयर रात में ही करेंगे, क्योंकि इनका जो वर्किंग टाइम होता है वो नाइट का होता है। तो आप जब भी इनकी प्रेयर करें रात में करें। हाँ, लेकिन आप पहले से जुड़े हुए हैं इनसे, आपने चाबी चार्ज करके रखी हुई है और दिन में ऐसी कोई प्रॉब्लम आ जाती है जब आपको इनकी ज़रूरत है, तो आप उस चाबी को हाथ में लीजिए और अपना काम कर लीजिए, यानी प्रेयर कीजिए और आपका काम हो जाएगा। ऐसे आप दिन में चैंटिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आप प्रेयर करना चाहते हैं, इन्वोक करना चाहते हैं, तो वो आप नाइट में ही करेंगे। क्या पीरियड्स में किया जा सकता है? हाँ बिल्कुल पीरियड्स में कर सकते हैं, कोई रूल रेगुलेशन नहीं है कि पीरियड्स में आप हैं तो goddess Hecate की प्रेयर नहीं कर सकते, उन्हें इन्वोक नहीं कर सकते, उन्हें बुला नहीं सकते, उनसे जुड़ नहीं सकते, ऐसा कोई रूल नहीं है। तो आप पीरियड्स में भी कर सकते हैं। ये मैं आप सभी के बार-बार जो सवाल आते हैं उसका आंसर दे रही हूँ, प्लीज़ ये सब सवाल अब मत कीजिएगा। एक सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आता है, क्या हम इतनी रात में चौराहे पे ना जाके कहीं और ऑफरिंग दे दें? देखिए वो एक अलग प्रेयर है जिसमें हमें चौराहे पे जाना ही होता है, ठीक है। तो अगर आप वो वाली ऑफरिंग कर रहे हैं, उस तरह से प्रेयर कर रहे हैं कि आपको चौराहे पे जाके ऑफरिंग करनी है, तो उस Process में आपको जाना ही जाना है चौराहे पे और वहीं पे आपको ऑफरिंग करनी होती है। और वो बहुत ही मिरेकुलस, बहुत ही पावरफुल तरीका है इनसे जुड़ने का। तो आप उस वीडियो को चेक कीजिएगा अगर आप बाहर जा सकते हैं। आप नहीं जा सकते तो आप अपने घर में सबके साथ बांट के उस प्रसाद को खा सकते हैं। अब जान लेते हैं कि आपको इस बार किस तरह से प्रेयर करनी है। तो सिंपल सा, आप जो भी की लाए हैं यानी नई चाबी लाए हैं, एक चाबी आप ले लेंगे। वैसे तो ताले के साथ दो चाबियां मिलती हैं, तो आपको दो नहीं लेनी है, सिर्फ एक चाबी। हाँ, एक सवाल और आता है कि क्या हम अलग-अलग विश के लिए अलग-अलग चाबी यूज़ करें? बिल्कुल नहीं। क्या आप अलग-अलग विश के लिए अलग-अलग फ़ोटो लाते हैं भगवान जी लोगों की, या अलग-अलग मंदिर में जाते हैं? नहीं ना, एक ही भगवान से आप बार-बार अपनी हर विश मांगते हैं। उसी तरह से ये चाबी एक तरह से परमात्मा की एनर्जी है, goddess Hecate की एनर्जी है। आपके चाबी में जब आप इसे चार्ज करते हैं तो उनकी एनर्जी आ जाती है और तब ये चाबी आपके लिए एक पावर हो जाती है। अब इस पावर से आप सारी विश मांग सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अलग विश अलग चाबी।
ये भी क्लियर कर दिया। तो आपको उस दिन क्या करना है, अपनी चाबी ले लेनी है, नई चाबी लेनी है, चाबी लेके और ऐसी जगह पे बैठें जहां आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, या प्रेयर कर रहे हैं बीच में कोई चिल्ला ना दे, तो इसका बहुत इफ़ेक्ट होता है और नेगेटिव इफ़ेक्ट होता है। तो आपने एक सही जगह का चुनाव किया जहां आपको कोई डिस्टर्ब नहीं कर रहा है, आप वहां आसन लगा के बैठ रहे हैं, आपने एक कैंडल जला लिया। अगर आप चाहें तो गूगल से इनका इमेज भी निकलवा सकते हैं और अपने सामने इनकी इमेज रख सकते हैं। पॉसिबल नहीं है, डोंट वरी, सिर्फ एनर्जी पे वर्क कीजिए। तो आपने कैंडल जला लिया, दोनों हाथों के बीच उस चाबी को रखा, देन आप goddess Hecate को बुलाना शुरू करेंगे। ठीक है, goddess Hecate को बुलाने का Process क्या है? सबसे पहले आप इनके एनिमल को बुलाएंगे, यानी जो इनकी सवारी जो हम लोग बोलते हैं, इनके साथ जो एनिमल रहते हैं उसे। तो सबसे पहले आप स्विच वर्ड चैंट करेंगे, dragon magic begin now, dragon magic begin now. कितनी बार चैंट करना है? तो अगर सच में आपकी विश बहुत बड़ी है, आप बहुत गंदी सिचुएशन में फंसे हुए हैं, क्योंकि इस वीक ना बहुत सारे ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं मुझे इंस्टाग्राम पे कि उनका रिलेशनशिप एकदम नेगेटिव हो गया है, अब किसी की शादी होने लग रही है और कोई किसी को छोड़ के चला जा रहा है, तो उस सिचुएशन को आप फील करेंगे। देखिए यहाँ पर ना आप कोई लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक नहीं कर रहे हैं, यहाँ आप प्रेयर कर रहे हैं, अपनी समस्या बता रहे हैं goddess Hecate से। तो आप अपनी जो भी प्रॉब्लम है उसे फील करते हुए goddess Hecate से प्रेयर करना है। ठीक है, अपनी सारी समस्याएं बतानी है। तो सबसे पहले ड्रैगन मैजिक बिगिन नाउ, उसके बाद आप goddess Hecate वाली स्विच वर्ड को चैंट करेंगे। और कितनी बार करना है, तो जो सिचुएशन मैंने बताया, अगर सिचुएशन इतनी बड़ी है, इतनी क्रिटिकल है, इतना ज़्यादा नेगेटिविटी है लाइफ में, तो आप 108 बार हर स्विच वर्ड को चैंट करेंगे। जैसे ड्रैगन मैजिक बिगिन नाउ, तो ये 108 बार आपने किया। फिर goddess Hecate magic begin now, ये भी आपने 108 बार किया। इसके अलावा आप तीसरा स्विच वर्ड भी चैंट कर सकते हैं 108 बार, जो कि है अनाना हेकटे एयर। तो जो लोग अपने विश को जल्दी फुलफ़िल करना चाहते हैं, इंस्टेंट फुलफ़िल करना चाहते हैं, मतलब इमीडिएटली, तो वो लोग तीनों स्विच वर्ड चैंट करेंगे। जिन लोगों के विश में मतलब समय है, आपको पता है कि आपका एग्ज़ाम है और वो 2-3 महीना बाद ही होगा, तो आपको इतना फ्रस्ट्रेटेड नहीं होना है। आप सिंपली 2 स्विच वर्ड चैंट कीजिए, आपका काम हो जाएगा। जिन लोगों को यहाँ बताने पे समझ नहीं आ रहा है कि स्विच वर्ड कैसे चैंट करना है, तो मैंने स्विच वर्ड चैंटिंग की वीडियो अपलोड की हुई है, जो कि 15 या 16 मिनट की है। तो आपको क्या करना है, उस वीडियो को आपने ऑन कर देना है और जैसे मैं स्विच वर्ड चैंट करूँगी आप उसी को सुनते हुए प्रेयर करेंगे, विजुलाइज करेंगे, ऑफरिंग करेंगे और फिर अपने Process को डन करेंगे। अब जान लेते हैं कि स्विच वर्ड चैंट करने के बाद आपको क्या करना है। आपने 108 बार, 108 बार, 108 बार चैंट कर लिया। उसके बाद यकीन मानिए आप बीच में रो ना दिए तो कहना, क्योंकि इतने में फील होने लगता है कि आपके आसपास कोई बहुत बड़ी एनर्जी आ चुकी है। और जब भी ऐसा लगे तो प्लीज़ आँख मत खोलिएगा, ठीक है। आँख बिना खोले अपने विश को बोलिएगा कि माँ goddess Hecate, आप जिस तरह से कनेक्ट कर पाएँ, जैसे आप सिंपली भगवान की पूजा करते हैं मंदिर में जाके, कोई Process तो नहीं होता है, बिल्कुल इसी भाव से आप goddess Hecate से भी कनेक्ट होंगे और अपनी सारी समस्याएँ पहले विस्तार से बताइए, क्या प्रॉब्लम है, अगर कोई पर्सन धोखा दे रहा है, क्या क्या हुआ आपके साथ, वो सब कुछ विस्तार से बताइए। Then आप उनसे प्रार्थना कीजिए कि हे माँ, मुझे इस सिचुएशन से निकालिए माँ, मैं इस सिचुएशन में थक गई हूँ या थक गया हूँ, हार गया हूँ, मेरा हाथ थाम लो और मेरा मार्गदर्शन करो। कभी भी ट्राई करने के लिए इस Process को मत करना कि मैंने बहुत कुछ कर लिया है, चलो इसे भी ट्राई करके देखते हैं। तो अगर ऐसा इंटेंशन रखेंगे आपका काम कभी नहीं होगा। अगर पूरी तरह से खुद को समर्पित करके पॉजिटिव भाव से आप उनसे जुड़ेंगे तो आपका काम 24 घंटे में हो जाएगा, गारंटी है। जो लोग पहले से जानते हैं उन्हें तो सब कुछ पता होगा, वो उन्हें इतना गाइड नहीं करना पड़ेगा। लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं, जब आप स्विच वर्ड चैंट करें तो स्विच वर्ड चैंट करने के बाद जब कुछ सेकंड का आप टाइम लेते हैं उनसे बात करने के लिए, तो उस टाइम पे आपको अगर फील ना हो कि कोई एनर्जी आपके आसपास नहीं है, वैसे ऐसा हुआ नहीं है आज तक, बट फिर भी आप अनलक्की साबित हो कि आपको ना फील हो, तो आपको क्या करना है, प्रेयर करना है हाथों को जोड़े हुए हैं कि goddess Hecate, मैं आपको बुला रही हूँ या बुला रहा हूँ, प्लीज़ माँ आइए, ठीक है। इस तरह से पूरे दिल से, पूरे भाव से उन्हें बुलाना है, समर्पित होके ज़रूर आपका काम होगा। इतना करके आप ये ज़रूर बोलिएगा कि ये माँ, मेरी ये विश पूरी हो जाएगी या मैं इस सिचुएशन से निकल जाऊँगा या निकल जाऊँगी, तो मैं आपको ये चीज़ जो भी आप ऑफरिंग करना चाहें ये ऑफरिंग करूँगा या करूँगी। जब आपकी विश फुलफ़िल हो जाए तो आपको ऑफरिंग करना ही है, अदरवाइज़ फिर नेक्स्ट टाइम से आपकी विश फुलफ़िल नहीं होगी। अब ऑफरिंग में भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप ऑफरिंग में दे सकते हैं, उन्हें भोग लगा सकते हैं। तो आप इन्हें ऑफरिंग में दे सकते हैं केक, आप इन्हें पेस्ट्री दे सकते हैं, आप इन्हें मिठाई दे सकते हैं, चॉकलेट्स दे सकते हैं, आप इन्हें गुलाब का फूल दे सकते हैं, आप इन्हें आलमंड्स दे सकते हैं यानी बड़ा वाला बादाम दे सकते हैं, आप इन्हें कॉइन दे सकते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप इन्हें ऑफरिंग में दे सकते हैं। आप हलवा वगैरह बना के देना चाहें तो वो भी ऑफरिंग में दे सकते हैं।
जो मैंने चौराहे वाली बताई थी वो अलग Process है कि चौराहे पे जाके करना होता है। बट इसमें आपको क्या करना है कि जब आपकी विश फुलफ़िल हो जाए तो आप नेक्स्ट न्यू मून के दिन कैंडल जलाइए एंड वहाँ पे भोग लगा दीजिए और बिल्कुल इसी तरह से फिर से प्रेयर कीजिए और बुला के बोलिए कि थैंक यू माँ, आपने मेरी विश फुलफ़िल की और आगे भी आप ऐसे ही मेरी विश को फुलफ़िल करते रहिएगा और वादे के हिसाब से मैं आपके लिए ये ऑफरिंग लाई हूँ जिसे आप स्वीकार कीजिए। ऐसा बोल के आप थोड़ी देर के लिए हट जाइए। जब आपको लगे कि हाँ अब अब फील होता है, खुद ही फील होता है कि एनर्जी शांत है, तो आप उस प्रसाद को लीजिए, वहाँ थोड़ा सा पानी छिड़क दीजिए और सभी लोग उस प्रसाद को बांट के खा लीजिए। अब मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों का कोई भी सवाल इसमें बचना चाहिए। कैंडल को जलते हुए छोड़ देना है। अब आप इसीलिए बहुत ज़्यादा बड़ा कैंडल मत लीजिएगा, पानी रख लीजिएगा अगर ऑफरिंग करने जा रहे हैं तो। कोई भी सवाल रह गया हो अभी भी तो आप पूछ सकते हैं डेफिनेटली। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है sky wing triple two, वहाँ फॉलो करके और कनेक्ट हो जाइए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you all, bye.